नमस्ते दोस्तों, welcome to back, back to welcome. स्वागत है एक नई वीडियो में। तो ज़्यादा फालतू बातें ना करते हुए सीधा मुद्दे पे, पॉइंट पे आ जाते हैं। दोस्तों आज हम आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया घर लेके आए हैं जो बना है 10,000 स्क्वायर फीट एरिया में। दोस्तों इस घर का कोई भी पोर्शन आप मिस मत करना, वरना आपको अंदर की design किस तरीके से अलग तरीके से बनाई गई है इसका कुछ अंदाज़ा नहीं लगेगा। ऐसे बहुत कम घर देखने को मिलते हैं जहाँ पे हर एक चीज़ को देखना वीडियो के रूप में बहुत ज़रूरी है। इसमें कुछ आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर देना या डिसलाइक कर देना कुछ ख़राब लगे तो। ये बाहर का पोर्शन है जहाँ पे ये कंपाउंड के लिए पिलर्स लगाए और ऊपर से स्टोन्स का design लगाया है। फ्रंट साइड का थोड़ा सा बगीचे के लिए पोर्शन और यहाँ पे कुछ शाम के वक्त फैमिली के साथ उठने बैठने के लिए स्पेस बनाया है। ये देखिए design फ्रंट साइड कमाल का है। पिलर मतलब आर्किटेक्चर आप ऐसा ढूंढो कि भाई उसका दिमाग ऐसा ज़बरदस्त चले ना कि पूछो मत। घर का नाम शिवराज है। चलिए घर के अंदर चलते हैं, क्या क्या अंदर देखने को मिलेगा, क्या कुछ है नहीं, वो सब चीज़ें आपको देखनी है। बने रहिए हमारे साथ। एंट्रेंस पे ही एक फर्नीचर का design है। ये देखिए पीओपी, अलग तरीके की पीओपी आपको देखने को मिलेगी। कुछ लकड़ी का पोर्शन और cnc पे machine पे बनाई गई design. ये राइट साइड में हॉल के कुछ शो पीस रखने के लिए जगह छोड़ी है। ये देखिए लकड़ी का जो पोर्शन है वो cnc machine पे design किया गया है। इस घर की सबसे बढ़िया बात मुझे यही लगी कि जो देवालय है, ईश्वर का घर, वो बहुत सुंदर तरीके से बनाया है और बहुत बढ़िया स्पेस दिया गया है।
अलग अलग छोटे मोटे शो पीस तो लगाए हैं, लेकिन उसकी जगह कमाल की बनाई है। हर एक चीज़ के लिए, छोटी सी छोटी हो या बड़ी सी बड़ी हो, एक ऐसा स्पेस क्रिएट किया गया है मानो कि एक सुंदरता उसी से बनने वाली है। डाइनिंग टेबल के ऊपर का पोर्शन, लाइट्स वगैरह ऊपर से छोड़े गए हैं। वेरी नाइस स्पेस देख सकते हैं आप, कमाल का स्पेस, चाहे वो किचन का हो या हॉल का हो या बालकनी का पोर्शन हो। किचन का भी कितना बड़ा स्पेस है, लगभग 20 बाय 12 का किचन है। मतलब घर आपका अगर बड़ा होता है तो ये ज़रूरी है। दोस्तों, सबसे बढ़िया बात मुझे ये लगी कि इतना सब कुछ होने के बावजूद भी जो हाउस ओनर है उनके मन में कहीं पे भी कोई भी चीज़ ऐसी नहीं मुझे महसूस हुई जब मैं बात कर रहा था उनसे कि मतलब जो बोलते हैं ना ईगो, वो ज़रा सा भी नहीं था। एकदम डाउन टू अर्थ पर्सन थे। मतलब बात करते वक्त ही पता चल जाता है कि इंसान क्या है। बहुत बार ऐसा आपको नहीं देखने को मिलता है जब आप बाहर के दुनिया में कुछ कम्युनिकेशन वगैरह आपका चल रहा है किसी लोगों के साथ, तो ये रेयर चीज़ है और बहुत अच्छी चीज़ है। चाहे आपके पास कितना भी पैसा हो, गाड़ी हो, बंगला हो, लेकिन आपका दिल अगर छोटा रहेगा तो ये बाकी की चीज़ें सच में कुछ काम की नहीं है। आपको ये एहसास हमेशा होना चाहिए कि ये चीज़ें तो सब आर्टिफिशियल और कुछ समय के लिए है। यही मुझे इस बंदे से सीखने को मिला। बहुत ही लॉयल ओनर है घर के, और अपने बच्चों के प्रति भी इनका प्यार मैंने देख लिया। बहुत बहुत ही फ्रेंडली, बहुत ही फ्रेंडली पर्सन है। ये देखिए बेडरूम का पोर्शन, कुछ डिज़ाइंस, कुछ स्टिकर्स ऐसे लगाए हैं छोटे बच्चों के लिए सब पूरा का पूरा entertainment, full to family entertainment और साफ सुथरा घर। इस घर में जो छोटे से design के पोर्शन है हमने उसे shorts में डाला है, आप वो भी हमारे दूसरे क्लिप्स में देख सकते हो। ये बीच का जो वॉल है उसमें कैसा design बनाया है आप देख सकते हो। बहुत बार इसे ऐसे ही छोड़ा जाता है या स्टेनलेस स्टील के रॉड लगाए जाते हैं, बस इतना ही। लेकिन अगर आपके दिमाग में कुछ आइडियाज़ रहते हैं एक design को लेके या फिर स्पेस को लेके, तो आप उस पर ज़रूर सोचोगे और ज़रूर बढ़िया तरीके से काम करोगे। इस बाजू से भी एग्ज़िट होने के लिए जगह छोड़ी गई है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और आप में से बहुत सारे ऐसे मेरे दोस्त हैं जो वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब करने में हिचकिचाते हैं। दोस्तों ऐसा मत करो, ये रिक्वेस्ट है आपसे। अगर हम आपके लिए कुछ बढ़िया से बढ़िया चीज़ें, बढ़िया से बढ़िया घर के design ला रहे हैं तो इसमें दोस्तों मेहनत तो लगती है। तो रिक्वेस्ट यही है कि आपको इसमें कुछ अच्छा लगता है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ज़रूर लाइक कीजिए और कुछ अच्छा नहीं लगता है तो ज़रूर डिसलाइक कीजिए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। बस हमारे चैनल पे बने रहिए और ऐसे ही चैनल को हम ग्रो करते रहेंगे आपकी दुआ से। Have a nice day. Thank you.